हम महदीपुर के बालाजी की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कष्ट मिटाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम महदीपुर के बालाजी की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कष्ट मिटाते हैं, हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार भारत में जाना माना पर देश राजस्थान दोसा जिले में महदीपुर बाबा का पावन धान दो पहाडियों के बीच में है ये अदभुत सा मंदिल सब के संकट हरने की सक्ती है इसके अंदर अतिमन मोहक दिश्य का भगती रसबर से होते हैं भै मुक्त भत इनके दर्सन करके राम भक्त बजरंगी यहां पे बैथे हैं शाक्षात दुष्ट आत्माओं की पेसी लेते भैरो नाओं भूत प्रेत तो सुनके नाम इनका घबराते हैं पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कश्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तारनहार महदीपुर के सरकार भगतों के तारनहार प्राचीन काल में एक महंत थे जिसका नाम गणेश बाला जीने सपने में आ दिया उन्हें आदेश हे महन तुम मेरी सेवा को सुईकार करो करके पूजा इस अस्थान के तुम साकार करो की सुईकार महंत ने उनको जो आग्या दी है तीन शक्तियां फिर तो आके यहां भिराजी है अदभुत तीन सक्तियों का यहां पावन संगम है माकाली और भैरोनात यहां बालाजी हर दम है दूर दूर से भक्त यहां तरसन को आते हैं पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कश्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार तब महंत जिबालाजी की सेवा करे निरंते कटने लगे संकट भगतों के इस दर पे आकर दूर दूर तक फैली प्रसिद्धी इस दरबार की मिटने लगी सब विपदा दुखिया इस संसार की भूत प्रेत का साया जिस पे भी पड़ जाता है महदीपुर दरबार में वो तोटिक नहीं पाता है पटक पटक के सर रोए जब पेसी आती है बड़ी मुसीबत भी यहां आकर टल ही जाती है बाला जी अपने भगतों के कष्ट मिटाते हैं पावन कथा सुनाते हैं गाटे वाले सब भगतों के कष्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार जिन भगतों की मनसा पूरी यहां पे हो जाएं दाल चूर मा सवा मणी का भोग कोई लाएं महदीपुर बालाजी का है अदभुत रूप निराला भव्य बड़ा मंदिर है और कई बनी धरम साला उत्तम प्रबंध है रुकने का सारी सुख सुभिधाएं करके दर्सन बालाजी का पुन्य भक्त का माएं नीचे मंदिर बालाजी का उपर माकाली माता को है भक्त बुलाते तीन पहाडी वाली धन्य भाग यहां आकर भगतों के हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कश्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार अजर अमर है सदा सदा से वजरंगी हनुमान पुरसोतम स्रीराम दिये हैं खुद इनकों वर्दान सबसे पहले नाम राम भगतों में आता हैं भाई भरत के जैसा राम सिनकान आता हैं बचपन से ही हनुमान स्रीराम को भाए थे बन पानर जब भोले संग अयोध्या आये थे भोले जीने हनुमान को ऐसा नाच नचाया ये बानर तो मैं लूंगा स्रीराम के मन में आया लेकिन भोले बानर उनको ना दे पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं गाटे वाले सब भगतों के कश्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार सिरीराम को अड़ ही गए थे फिर अपनी जिद पढ़ बोले के मुझे को लेना है बस वो ही बानर कितने बानर जाने राजा दसरत ने मंगवाए लेकिन कोई बानर राम को पसंद नहीं आए आखिर राजा दसरत ने करी खोज और पढ़ता बुलवाए हनुमान राम जी तभी हुए खुसहार नर के रूप में थी लीला ये तो स्री राम की इच्छा थी मिलने भक्त से खुद भगवान की जो बोले स्री राम वहां बजरंगी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कष्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं मेहदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार मेहदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार लेके जबवन वासवन में प्रभुस्री राम पधारें आये हैं हनुमान स्री राम के काज सवारें मित्रता स्री राम की है सुग्रियू से करवाई सिया खोजने बानर से ना सारी है लगवाई लेकिन सागर बनकर बाधक रस्ते में आया जा मवन्त ने हनुमान को बलका याद कराया विक्सित हो गई काया आपकी बलकी याद जो आई लेकर के नाम राम का ऐसी छलांग लगाई सोयोजन का सागर पल में लांग ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कश्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार घूसा मारे लंकिनी मारी राह में जो आई मुत्र का स्री राम की सीता मह को दिखलाई मा सीता को अती प्रचन हुई कर स्री राम को यार रहो अजैसादा बजरंगी दिया है आसिरबाद लेके आग्या सीता मा से लगे वो फल खाने मारे भगाए सभी दुष्ट जो लगे थे टकराने पता लगा रावड को कैसा बानर आया है सब पहरेदारों को जिसने मार भगाया है फिर रावड अपने पुत्र अक्षे को पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं गाटे वाले सब भगतों के कश्च मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार फिर तो अक्षे को भी है इक पल में मार गिराया सुनकर दुखी हुआ रावड और क्रोध बड़ा ही आया में घनात को भेज दिया है फिर तो रावड ने लगे हार ने हनुमान से लगे जो युद करने ब्रह्म फास फिर में घनात ने हनुमान पे चलाया हाथ जोड कर खुद फस गए ब्रह्म कमान बढ़ाया रावड ने सोचा बानर को सबक सिखाऊंगा पूछ ही प्यारी हो बानर को इसे जलाऊंगा पूछ बढ़ा सारी लंका हनुमान जलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कश्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार लखन लाले और मेघनात जब युत रहे थे कर मेघनात ने लखन पिछोडे दिया था ब्रह्म अस्त्रे मुर्चित हुए लखन तों वैति सुसेन को तुम लाए सुर्योद ऐसे पहले सजीवन लेकर तुम आए राम प्रभु ने खुद ही तुम्हारी करी बढ़ाई है लगा किसी ने बोला भरत बराबर भाई है अजर अमर हुए प्रभु सेवा से आप वीर हनुमान तेरी सक्ति के बारे में जाने सकल जहां दुष्ट दलन और भय भन्जन तो आप कहाते हैं पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कश्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार महदीपुर के सरकार भगतों के तार नहार कितने ही किस से मिलते हैं तेरी भीरता के होगी नहीं बखान कोई एक ही कथा से रामभक्त हनुमान सदा तुम पूजे जाओगे कल युग में भी भगतों के तुम कश्ट मिटाओगे हंस राजर लहन तो अपनी जितनी करे बढ़ाई लगता है कि छोटी सी कथडी असपाल ने गाई धन्य भाग मेरे हो गए बाबा आके तेरे दर्बार चर्णों में तेरे चाहे जगहाय फोजी सुरे से कुमार ना मुमकिन को मुमकिन बजरंग आप बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं घाटे वाले सब भगतों के कश्ट मिटाते हैं हम कथा सुनाते हैं महडी पुर के सरकार भगतों के तार नहार